Hello everyone, I am Ramesh Nishad and I welcome you all on behalf of Abhipsa and Abhipsa team and I hope कि आपकी पढ़ाई बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से चल रही होगी। परीक्षा का डर आपको सता रहा होगा, लेकिन परीक्षा से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप हिम्मत रखिए और पढ़ाई को जारी रखिए और जितना हो सके, जितना भी आप पढ़े हुए हो उन चीज़ों को आप रिवाइज़ करिए ताकि आप एग्ज़ाम में उन चीज़ों को अच्छे से लिख सके। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ डू एज डायरेक्टेड के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। इससे पहले मैंने थ्री इंपॉर्टेंट वीडियोस लेकर के आए हुए थे डू एज डायरेक्टेड से रिलेटेड और ये है पार्ट फोर। यदि आपने part one, part two and part three को नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिए हुए हैं, आप जाकर के देख सकते हैं। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं हमारा क्वेश्चन। हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो ये है, if you work hard you can get good marks. यानी यहाँ पे कहा जा रहा है कि यदि आप हार्ड वर्क करोगे तो आप अच्छे मार्क्स लेकर के आ सकते हो। ये चीज़ आपके एग्जाम पे भी अप्लाई होती है। यदि आप हार्ड वर्क करोगे, यदि आप मेहनत करोगे तो आप अच्छे मार्क्स लेकर के आ सकते हो। यहाँ पे क्या करना है, unless in place of if, if की जगह पे अनलेस का यूज करना है। और इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। यदि इफ का दिया है तो इफ की जगह पे अनलेस का यूज करना है, अनलेस दिया है तो अनलेस की जगह पे इफ का यूज करना है। ठीक है, तो ये जो सेंटेंस है, इस सेंटेंस का सेंस चेंज नहीं होना चाहिए। यदि आप हार्ड वर्क करोगे तो आप अच्छे मार्क्स लेकर के आ सकते हो या आप अच्छे मार्क्स प्राप्त कर सकते हो। तो अनलेस जो है ये अपने आप में क्या है, ये अपने आप में नेगेटिव है और ये क्या है, ये पॉजिटिव है। इफ पॉजिटिव है, अनलेस इफ का ही नेगेटिव फॉर्म है। ठीक है, तो यहाँ पे हमें क्या बताना है, यहाँ पे हमें ये बताना है कि यदि आप हार्ड वर्क नहीं करोगे, यदि आप हार्ड वर्क नहीं करोगे, अब हार्ड वर्क नहीं करोगे, मेहनत नहीं करोगे तो आप अच्छे मार्क्स लेकर के नहीं आ सकते या आप अच्छे मार्क्स प्राप्त नहीं कर सकते। ठीक है, तो यही चीज़ आपको बताना है। तो इफ की जगह पे हम किसका यूज करेंगे, अनलेस का। तो यहाँ पे हम लिखेंगे अनलेस, अनलेस हमने लिख दिया। अब ये जो, ये जो पार्ट है ये क्या बन गया, नेगेटिव बन गया अपने आप में। तो ये हो गया अनलेस यू वर्क हार्ड। ये देखिए, unless you work hard, it means क्या हो गया, यदि आप हार्ड वर्क नहीं करोगे तब क्या होगा, you can get good marks. ऐसा कहेंगे यदि आप हार्ड वर्क नहीं करोगे तब क्या आप गुड मार्क्स लेकर के आ सकते हो, नहीं आ सकते। इट मीन्स हमें इसको भी क्या करना होगा, नेगेटिव करना होगा। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, यू कैन, और इसके साथ हमें नॉट जोड़ना पड़ेगा, you can not get good marks. तो इस तरह से आप आंसर लिख सकते हो। तो सेंस जो है वो सेम रहेगा। यदि आप हार्डवर्क नहीं करोगे तो you can not get good marks, तो आप गुड मार्क्स लेकर के नहीं आ सकते। ठीक है, तो इस तरह से आप बना सकते हैं। Now let's see the next question. Raipur is bigger than Bilaspur, change into positive degree. Positive degree में चेंज करना है। डिग्री तीन तरह के होते हैं, एक पॉजिटिव डिग्री, एक होता है कॉम्परेटिव डिग्री और एक होता है सुपरलेटिव डिग्री। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए बिग, बिगर, बिगेस्ट जैसे हम लिखते हैं ना, ये हो गया बिग, फिर बिगर एंड उसके बाद आता है बिगेस्ट। तो इस तरह से ये positive, comparative and superlative degree. तो यहाँ पे क्या करना है, हमें पॉजिटिव डिग्री में चेंज करना है, यानी बिगर को क्या करना है, बिग करना है। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो रायपुर है, रायपुर है वो बिलासपुर से बड़ा है। तो देखिए मान के चलिए कि ये है क्या, रायपुर, और ये है बिलासपुर। अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो रायपुर है वो बिलासपुर से बड़ा है, बिगर है। ठीक है, तो इसको क्या बताना है हम, इसमें जो कॉम्परेटिव डिग्री है, कॉम्परेटिव डिग्री की जगह पे पॉजिटिव डिग्री का यूज करके बताना है कि जो रायपुर है वो बिलासपुर से बड़ा है। इट मीन्स हम ऐसा भी तो कह सकते हैं ना कि जो बिलासपुर है वो रायपुर के जितना बड़ा नहीं है, यानी हम किसका यूज करेंगे, एज एडजेक्टिव एज का यूज करेंगे। ठीक है, as adjective as, adjective means विशेषण। ठीक है, तो यहाँ पे हम यूज करेंगे। तो हम बिलासपुर को सबसे पहले लिखेंगे, क्या लिखेंगे, बिलासपुर। ये हो गया बिलासपुर, बिलासपुर इज, और लिखेंगे नॉट, क्योंकि जो बिलासपुर है वो रायपुर के जितना बड़ा नहीं है, तो लिखेंगे बिलासपुर इज नॉट। अब लिखेंगे इसका यूज करेंगे एज एडजेक्टिव एज का, तो यहाँ पे लिखेंगे एज बिग एज, फिर लिखेंगे हम रायपुर को। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। देखिए यहाँ पे हम क्या कह रहे हैं, Bilaspur is not as big as Raipur. तो इस तरह से आप लिख सकते हैं, कोई कठिन काम नहीं है। देखिए as big as, as adjective as का यूज करके हम कॉम्परेटिव से पॉजिटिव में लिख सकते हैं। तो देखिए सेंस वही है कि जो रायपुर है वो बिलासपुर से बड़ा है, या हम यूं कहें कि जो बिलासपुर है वो रायपुर के जितना बड़ा नहीं है, यानी छोटा ही है। ठीक है, तो ऐसे ही आप लिखेंगे। Now let's see the next question. Radha is as good as Neha. यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, change into comparative degree, comparative degree में चेंज करना, ये पॉजिटिव डिग्री में है।
अब इसमें यह है गुड पॉजिटिव डिग्री और कॉम्परेटिव है बेटर एंड सुपरलेटिव है बेस्ट। गुड बेटर बेस्ट। अब यहाँ पे देखिए बेटर से हमें, सॉरी इसमें गुड से बेटर में लेकर के चलना है। और यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो राधा है वो नेहा की जितनी अच्छी है। राधा और नेहा दोनों सेम है। ये राधा और इनके जैसा कौन है, नेहा, ठीक है। तो राधा और नेहा दोनों सेम है, अच्छी है। तो राधा जो है वो नेहा की जितनी अच्छी है। अब इसमें क्या बताना है कि जो नेहा है, नेहा है वो राधा से ज्यादा अच्छी नहीं है, यानी दोनों क्या है, दोनों सेम है, ऐसा दिखाना है। यानी जो नेहा है वो बेटर नहीं है किनसे, राधा से, यानी दोनों सेम है, ऐसा दिखाना है। तो कॉम्परेटिव डिग्री में हम किसका यूज करते हैं, कॉम्परेटिव डिग्री में हम कॉम्परेटिव, कॉम्परेटिव डिग्री का ही यूज करते हैं, जो एडजेक्टिव है उसका कॉम्परेटिव फॉर्म ही यूज करते हैं। और यहाँ पे हम बेटर का यूज करेंगे और साथ ही साथ हम किसका यूज करते हैं, देन का यूज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे नेहा, नेहा इज नॉट, यहाँ पे गुड की जगह पे क्या लिखेंगे, बेटर लिखेंगे। तो यहाँ पे हो जाएगा बेटर। तो यहाँ पे हो गया नेहा इज नॉट बेटर, और बेटर के साथ क्या लिखेंगे, देन। यही पहचान है कॉम्परेटिव डिग्री की। देन किससे, राधा से। तो यहाँ पे लिखेंगे राधा। इस तरह से आप लिख सकते हैं Neha is not better than Radha, यानी जो नेहा है वो राधा से बेटर नहीं है, यानी नेहा और राधा दोनों क्या है, सेम है, यानी दोनों अच्छी है, ठीक है। तो ऐसे ही आप लिख सकते हैं। Now let's see the next question. Ram said I shall not go to school today. यहां पे कहा जा रहा है राम ने कहा कि मैं आज स्कूल नहीं जाऊंगा। चेंज द नरेशन, यहाँ पे नरेशन चेंज करना है। ये डायरेक्ट नरेशन में दिया हुआ है, डायरेक्ट स्पीच है, और डायरेक्ट से हमें इनडायरेक्ट में चेंज करना है। तो देखिए राम ने कहा, कब कहा है, राम ने कहा है, कब कहा है इसका पता नहीं है, पास्ट में कहा हुआ है, दो दिन पहले कहा है या चार दिन पहले कहा है या एक साल पहले कहा है, है ना। इट मीन्स ये पास्ट की घटना है। राम ने कहा, क्या कहा है कि मैं आज स्कूल नहीं जाऊंगा। आज मीन्स वो दो दिन, चार दिन, आठ दिन, एक साल पहले की बात है। तो राम ने कहा कि मैं आज स्कूल नहीं जाऊंगा। अब उसकी बात को यदि हम कहते हैं तो क्या कहेंगे, राम ने उस दिन कहा था, क्या कहा था, राम ने कहा था कि वह उस दिन स्कूल नहीं जाएगा, ऐसा बोलेंगे ना। तो इसी को हमें जो है इनडायरेक्ट स्पीच में लिखना होता है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे राम और लिखेंगे सैड, और जैसे ही हम कॉमा इन्वर्टेड कॉमर्स को रिमूव करते हैं तो उसकी जगह पे हम लिखते हैं दैट, यानी राम ने कहा, क्या कहा कि वह उस दिन स्कूल नहीं जाएगा। तो देखिए अब आई है, आई थोड़ी लिखेंगे, उसने कहा था ना, तो वह, तो इसलिए लिखेंगे ही।
ही। और शैल का जो पास्ट फॉर्म होता है वो शुड होता है, विल का वुड होता है, कैन का कुड होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, शैल की जगह पे क्या लिखेंगे, शुड लिखेंगे। तो हो जाएगा Ram said that he should not, उसके बाद हो जाएगा गो टू स्कूल टुडे। आज की बात नहीं है, ये पुरानी बात है, तो उस दिन कहा था ना, तो यहाँ पे हो जाएगा दैट डे, दैट डे। इस तरह से हमारा आंसर हो जाएगा Ram said that he should not go to school that day. Ram ने कहा कि वह उस दिन स्कूल नहीं जाएगा। तो इसी तरह से आप हिंदी को अगर यदि आप अच्छे से समझ गए, इट मीन्स कोई भी नरेशन रहे आप आसानी से बना सकते हैं। Now let's see the next question. He plays tennis, change into passive voice. Passive voice में चेंज करना है। तो देखिए एक्टिव वॉइस में हम सबसे पहले लिखते हैं क्या, सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब, उसके बाद ऑब्जेक्ट। लेकिन पैसिव वॉइस में हम वो ऑब्जेक्ट को पहले लिखते हैं, वर्ब को बाद में, उसके बाद फिर सब्जेक्ट को। यानी ऑब्जेक्ट एंड सब्जेक्ट की जो जगह, जगह है वो एक दूसरे को चेंज कर देती है, रिप्लेस कर देती है। अब यहाँ पे हम लिखेंगे, देखिए टेनिस को पहले लिखेंगे, ऑब्जेक्ट है टेनिस। और मैंने हमेशा से कहा है कि जब हम पैसिव वॉइस में चेंज करते हैं किसी भी सेंटेंस को तो हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म ही यूज करते हैं। तो यहाँ पे हमने लिखा टेनिस, और देखिए ये कौन से टेंस का सेंटेंस है, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट या प्रेजेंट सिंपल का सेंटेंस है। और प्रेजेंट इंडेफिनिट या प्रेजेंट सिंपल में हम किसका यूज करते हैं पैसिव वॉइस बनाने के लिए, इज एम आर का यूज करते हैं। ही, सी, इट या फिर कोई एक सब्जेक्ट है तब हम इज का यूज करते हैं। आई के साथ हम एम का यूज करते हैं। वी, यू, दे या वन प्लस सब्जेक्ट यानी एक से ज्यादा सब्जेक्ट के लिए हम आर का यूज करते हैं। तो यहाँ पे जो टेनिस है वो एक गेम है, एक गेम, इसलिए हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, इज लिखेंगे। यदि टेनिस के साथ और कोई गेम रहता, क्रिकेट हो जाता, तो आप क्या लिखते, आर लिखते। तो टेनिस इज, और वर्ब की थर्ड फॉर्म, प्ले की थर्ड फॉर्म क्या होती है, प्लेड, प्लेड। उसके बाद हम लिखेंगे बाय, और ही का क्या हो जाएगा, हिम, ऑब्जेक्टिव केस है ना, जैसे आई का मी हो जाता है, वी का अस हो जाता है, यू का यू ही रहता है, ही का हिम, सी का हर, इट का इट, ठीक है। तो ऐसे ही आपको चेंज करना है। तो tennis is played by him, वह टेनिस खेलता है या टेनिस उसके द्वारा खेला जाता है, यही सेंस होगा। Okay, now let's see the next question. Sita went home early, add question tag, question tag add करना है। सीता वेंट होम अर्ली यानी सीता घर जल्दी गई, क्या वह नहीं गई, यही है, क्या वह नहीं गई, तो यही है Question Tag. तो Question Tag का मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, यदि आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप जा करके देख सकते हैं। उसमें मैंने Question Tag को एकदम डिटेल से समझाया हुआ है। तो देखिए सीता वेंट होम अर्ली, तो यहाँ पे आपको एग्जाम में क्या करना है, इसी सेंटेंस को एज इट इज लिखना है, उसके बाद आपको लिखना है कॉमा, ठीक है। उसके बाद ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है और पास्ट इंडेफिनिट में हम किसका यूज करते हैं, डिड का यूज करते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे डिड। और ये जो सेंटेंस है वो क्या है, पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव की जगह पे हम क्या लिखेंगे, नेगेटिव Question Tag लगाएंगे। और नेगेटिव क्वेश्चन, अ, नेगेटिव अगर सेंटेंस है तब हम पॉजिटिव Question Tag लगाते हैं। तो यहाँ पे डिडंट और उसके बाद सीता, सीता एक गर्ल है तो उसकी जगह पे हम क्या लिखेंगे, सीता, यानी हम प्रोनाउन का यूज करते हैं और क्वेश्चन मार्क, ठीक है। तो Sita went home early didn't she, ये हमारा आंसर हो जाएगा। Now let's see the next question. Rose is most beautiful flower, यानी जो रोज है, गुलाब है, वो सबसे सुंदर फ्लावर है। अब ये कौन सी डिग्री में है, ये सुपरलेटिव डिग्री में है, इसे हमें कॉम्परेटिव डिग्री में चेंज करना है। तब हम कैसे करेंगे, एक तरह से हम तुलनात्मक बनाएंगे कॉम्परेटिव डिग्री में, ठीक है। रोज सबसे सुंदर फ्लावर है तो इसी को हम ऐसा भी तो बोल सकते हैं ना कॉम्परेटिव डिग्री में कि कोई भी जो फ्लावर है वो रोज से ज्यादा सुंदर नहीं है, यानी रोज ही है जो सबसे सुंदर है। तो इसी को आपको जो है चेंज करना है। बस हम सेंटेंस को चेंज कर देते हैं, लेकिन जो सेंस होता है वो वही होता है। रोज सबसे ज्यादा सुंदर फ्लावर है कहे या फिर कोई भी फ्लावर रोज से ज्यादा सुंदर नहीं है कहे, तो दोनों का जो सेंस होगा वो सेम ही होगा हिंदी में, है ना। तो कॉम्परेटिव डिग्री में यदि हम चेंज करते हैं सुपरलेटिव डिग्री से कॉम्परेटिव डिग्री में, तो किन किन चीज़ों को ध्यान में रखना है। कॉम्परेटिव डिग्री में यदि हम चेंज करते हैं सेंटेंस को, तब हम किसका यूज करते हैं, नो अदर का यूज करते हैं, ठीक है। किसका यूज करते हैं, नो अदर का यूज करते हैं और देन का यूज करते हैं और कॉम्परेटिव डिग्री का यूज करते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए मोस्ट ब्यूटीफुल है तो यहाँ पे हम किसका यूज करेंगे, मोर ब्यूटीफुल, ठीक है। एक होता है पॉजिटिव, तो पॉजिटिव में क्या हो जाएगा, ब्यूटीफुल। कॉम्परेटिव डिग्री में क्या होता है, मोर ब्यूटीफुल, और सुपरलेटिव डिग्री में क्या होता है, मोस्ट ब्यूटीफुल। तो इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पे हम किसका यूज करेंगे, इसका यूज करेंगे, मोर ब्यूटीफुल का। अब हम जो है सेंटेंस बनाते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, सबसे पहले नो अदर लिखेंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे नो अदर। बस आप हिंदी याद रखिए, फिर आपको समझ में आ जाएगा। आपका हिंदी क्या है कि कोई भी जो फ्लावर है वो रोज के, रोज से ज्यादा सुंदर नहीं है, ये आपका सेंस है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे नो अदर और उसके बाद हम लिखेंगे फ्लावर, फ्लावर, तो ये हो जाएगा no other flower is, no other flower is. अब इज के बाद क्या लिखेंगे, यहाँ पे देखिए मोस्ट ब्यूटीफुल है तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, मोर ब्यूटीफुल, तो यहाँ पे हो जाएगा मोर ब्यूटीफुल more beautiful, ठीक है, no other flower is more beautiful. उसके बाद क्या लिखेंगे, इस, इसको लिखेंगे देन को, तो यहाँ पे आ जाएगा देन, देन। उसके बाद क्या लिखेंगे, रोज, रोज से ज्यादा, ठीक है, देन, ठीक है। तो इस तरह से क्या हो जाएगा, no other flower is more beautiful than rose, यानी कोई भी जो फ्लावर है वो रोज से ज़्यादा सुंदर नहीं है। तो देखिए इस तरह से आप सेंस समझ सकते हैं कि रोज सबसे ज़्यादा सुंदर है कहें या फिर कोई भी फ्लावर रोज से ज़्यादा सुंदर नहीं है। तो इस तरह से आप चेंज कर सकते हैं सुपरलेटिव डिग्री से कॉम्परेटिव डिग्री में, और बहुत ही आसान है। आप इस तरह के जो क्वेश्चंस हैं उनको आप बना सकते हैं, positive, comparative and superlative degree से related questions. Okay, now let's see the next question, and our next question is Rakesh flies kites, change the voice. Voice change करना है। जो राकेश है वो पतंगे उड़ाता है, या हम यह ऐसा भी तो कह सकते हैं ना कि जो पतंगे हैं वो राकेश के द्वारा उड़ाई जाती है। यहाँ पे काइट्स है, कौन सा टेंस है ये, प्रेजेंट इंडेफिनिट। और मैंने बताया है कि प्रेजेंट इंडेफिनिट में हम किसका यूज करते हैं, इज एम आर का यूज करते हैं, किसमें, पैसिव वॉइस में। ओके, तो यहाँ पे हम लिखेंगे सबसे पहले काइट्स, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है, ये वर्ब है और ये सब्जेक्ट है, तो ऑब्जेक्ट को पहले लिखेंगे काइट्स। अब ये जो काइट्स है वो एक से ज्यादा है, तो किसको लिखेंगे हम इसमें, इज एम आर में से क्या आएगा, आर आ जाएगा, तो काइट्स आर। अब ये जो फ्लाइज है, flies first form fly, second form flew and third form flew. Okay, तो यहाँ पे थर्ड फॉर्म का हम यूज करेंगे पैसिव वॉइस में, तो kites are third form flown. उसके बाद बाई का यूज करेंगे, बाई, उसके बाद जो सब्जेक्ट है उसको लिखेंगे बाई राकेश। तो ये हो जाएगा हमारा answer, kites are flown by Rakesh. ठीक है, now let's see the next question. She is playing cricket, change the voice. यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे वॉइस चेंज करना है, यानी एक्टिव में है उसे पैसिव में चेंज करना है। तो ये कौन से टेंस का सेंटेंस है, शी इज प्लेइंग क्रिकेट, यानी वह क्रिकेट खेल रही है या उसके द्वारा क्रिकेट खेला जा रहा है, ऐसा हम कहेंगे पैसिव वॉइस में। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये है सब्जेक्ट और ये हेल्पिंग वर्ब और ये वर्ब और ये ऑब्जेक्ट। तो ऑब्जेक्ट को हम सबसे पहले लिखेंगे, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट क्या है हमारा, यहाँ पे है क्रिकेट, तो यहाँ पे हम लिखेंगे क्रिकेट, ये हो जाएगा क्रिकेट। और क्रिकेट एक गेम है तो क्रिकेट एक गेम है, इसलिए यहाँ पे हम लिखेंगे इज। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस हो या प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस हो, हम दोनों में इज एम आर का ही यूज करते हैं और जो रूल है वो सेम रहेगा। अब प्रेजेंट कंटिन्यूअस में पहचान क्या है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में हम किसका यूज करते हैं, पैसिव वॉइस में बीइंग का यूज करते हैं, चाहे प्रेजेंट कंटिन्यूअस रहे चाहे पास्ट कंटिन्यूअस रहे, दोनों में हम बीइंग का ही यूज करते हैं। और हमेशा से मैंने बताया कि पैसिव वॉइस में हम हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म ही यूज करते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्रिकेट इज, उसके बाद हम क्या लिखेंगे, बीइंग, अब उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, वर्ब की थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगी, प्लेड, ठीक है, प्ले की थर्ड फॉर्म प्लेड। तो cricket is being played by, किसके द्वारा, बाय हर, उसके द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा ऑब्जेक्टिव के सी का हर, वैसे ही आई का मी, वी का अस, यू का यू ही रहता है, ही का हिम, इट का इट, ठीक है। तो ऐसे ही तो cricket is being played by her, यानी क्रिकेट जो है वो उसके द्वारा खेला जा रहा है। तो इस तरह से आप जो है एक्टिव से पैसिव वॉइस में चेंज कर सकते हैं। पास्ट कंटिन्यूअस के लिए बात आएगी तो पास्ट कंटिन्यूअस में आप किसका यूज करेंगे, वॉज या फिर वर का यूज करेंगे। वॉज का यूज किसके साथ करेंगे, तो वॉज का यूज आप जो है आई के साथ, ही, सी, इट और वन सब्जेक्ट के साथ। वर का यूज किसके साथ करेंगे, तो वर का यूज आप यू, वी, दे और वन प्लस सब्जेक्ट के साथ करेंगे वर का यूज, ठीक है। तो इस तरह से आप प्रेजेंट कंटिन्यूस रहे चाहे पास्ट कंटिन्यूस रहे आप चेंज कर सकते हैं। बस पास्ट कंटिन्यूस में यही बस आपको अलग दिखाई देगा, बाकी जो चीजें हैं वो सेम रहेगी। Now let's see the next question. I reached the station, the train left. यहाँ पे कहा जा रहा है कि मैं स्टेशन पहुंचा जब ट्रेन छूट गई, ठीक है। तो यहाँ पे इफ का यूज दिया है, वाइल का और वेन का, इनमें से हमें एक का यूज करना है। तो इफ का यूज यदि मैं करता हूँ तो ये थोड़ा अटपटा लगेगा, यदि ट्रेन छूट गया तब मैं पहुंचा, ऐसा नहीं होगा, है ना। यहाँ पे इफ का यूज नहीं होगा। वाइल एंड वेन, वाइल या वेन के यूज में आप सोचिए कि वाइल का यूज हम कब करते हैं, वेन का यूज हम कब करते हैं। जब दो कार्य, दो कार्य एक ही समय में हो रहा हो, यानी समय एक रहे और काम दो ठो अलग अलग, तब के सेंस में हम किसका यूज करते हैं, वाइल का यूज करते हैं, ठीक है। यदि एक, एक काम के बाद कोई दूसरा काम होता है, एक काम खत्म उसके बाद दूसरा काम स्टार्ट, तब के सेंस में हम वेन का यूज करते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए, जब मैं स्टेशन पहुंचा तब जो ट्रेन है वो छूट गई थी, यानी ट्रेन जो छूटने का काम है, ट्रेन के छूटने का जो काम है वो ऑलरेडी हो गया था, उसके बाद मैं वहां पे पहुंचा, यानी एक घटना के बाद दूसरी घटना। इट मीन्स किसका यूज करेंगे हम, वाइल या फिर वेन। तो हम यहाँ पे किसका यूज करेंगे, वेन का यूज करेंगे। तो इसलिए आप, अ, वाइल या फिर वेन के यूज में कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है, बहुत ही आसान है। बस आप याद रखिए कि जो घटनाएं हैं, दो कार्य है या कोई भी चीजें हैं, वो यदि एक ही समय में घटित हो रही है तब वाइल, और एक के बाद एक इट मीन्स वेन. तो आई होप कि आपको जितने भी क्वेश्चंस है ये आप बड़ी ही डिटेल में समझ गए हैं, ये चीज़ें आपको समझ में आ गई है। और आप इसी तरह की वीडियोस को प्राप्त करने के लिए हमारे वीडियोस को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों को वीडियोस को शेयर करिए। और हमारे जितने भी वीडियोस हैं उन वीडियोस के अलग से प्लेलिस्ट बने हुए हैं। आप जिस सब्जेक्ट को देखना चाहते हैं, जिस सब्जेक्ट का आपका एग्जाम है, उसी सब्जेक्ट का आप प्लेलिस्ट ओपन करिए और उसी वीडियोज़ को आप देखा करिए। जैसे आपको english का देखना है, maths को देखना है, social science को देखना है, तो हर एक सब्जेक्ट के प्लेलिस्ट दिए हुए हैं, आप प्लेलिस्ट के अकॉर्डिंग वीडियो को देखा करिए ताकि आपको भी कोई दिक्कत ना हो।
और अपनी पढ़ाई को जारी रखिए, क्योंकि सफलता मेहनत मांगती है और इसलिए आप क्या करिए, मेहनत करते रहिए, रिवाइज करते रहिए, रिवीजन करते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लेकर के आइए। मैं मिलूंगा एक इंटरेस्टिंग लेसन के साथ नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।